भारत के उत्तर पश्चिम में मौजूद राजस्थान भारत का खूबसूरत राज्य है। गुलाबी नगरी के नाम से मशहूर जयपुर यहाँ की राजधानी है। बता दें कि राजस्थान का नाम पहले राजपुताना हुआ करता था, जिसे बाद में बदलकर राजस्थान कर दिया गया। राजस्थान का अर्थ है राजाओं का स्थान। प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर राजस्थान देश विदेश से लाखों पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता है। राजस्थान अपने किलों, मंदिरों और सजी हुई हवेलियों के लिए मशहूर है। कई पुराने किलों और महलों को हेरिटेज होटल में तब्दील कर दिया गया है। राजस्थान में कई पर्यटन स्थल मौजूद हैं, जिसमें जयपुर, अजमेर और उदयपुर शामिल है। तो अगर आप भी राजस्थान घूमने का मन बना रहे हैं तो हमारे इस Video को ज़रूर देखें। इस लिस्ट में सबसे पहले नाम आता है इस राज्य की राजधानी जयपुर का। जयपुर को पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अपनी अद्भुत सुंदरता और यहाँ ऐतिहासिक महलों, झीलों और किलों के कारण जयपुर पर्यटकों को खूब भाता है, इसलिए यहाँ देश विदेश से हजारों की तादाद में लोग आते हैं। जयपुर अपने स्वादिष्ट और चटपटे भोजन के लिए भी पूरे भारतवर्ष में काफ़ी प्रसिद्ध है। जयपुर में आप हवा महल, जल महल और नाहरगढ़ फोर्ट जैसी जगहों पर घूमने जा सकते हैं। इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है उदयपुर का। इस शहर में कई खूबसूरत झीलें और महल हैं, जिसके कारण इसे city of lakes, city of palaces और पूर्व का वेनिस आदि नामों से भी जाना जाता है। अगर आप अपने परिवार के साथ कहीं घूमने का मन बना रहे हैं तो बेशक उदयपुर आपके लिए एक बहुत ही अच्छी जगह होगी, जहां पर आपको झीलों और रेगिस्तान का कॉम्बिनेशन एक साथ देखने को मिलेगा, जो शायद ही कहीं और देखने को मिले। इसके अलावा आप यहाँ के स्पेशल भोजन का भी लुत्फ उठा सकते हैं, जो पूरे भारत में फेमस है। जैसलमेर, द गोल्डन सिटी के नाम से मशहूर जैसलमेर राजस्थान का एक ऐतिहासिक शहर है, जो राजस्थान के पश्चिमी दिशा में पाकिस्तान के बॉर्डर से सटा हुआ है और राजस्थान की राजधानी जयपुर से करीबन 556 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके अलावा जैसलमेर राजस्थान का पहला और भारत का तीसरा सबसे बड़ा जिला है। यहाँ की रेतीली पहाड़ियाँ, थार का रेगिस्तान ही जैसलमेर की सुंदरता का प्रतीक है। अजमेर, अजमेर जिला राजस्थान के मध्य में स्थित होने के कारण इसे राजस्थान का दिल भी कहा जाता है। अजमेर पूरे भारत का एकमात्र ऐसा शहर है जिसे अपनी पवित्रता के कारण भारत का मक्का कहा जाता है। अजमेर पूरी दुनिया में अपने विशाल किलों, महलों और धार्मिक स्थल के लिए जाना जाता है। ये शहर पुष्कर झील के पास में स्थित हिंदू और मुसलमानों दोनों के लिए एक खास जगह माना जाता है और यहाँ पर प्रसिद्ध ब्रह्मा जी का एक मंदिर भी है। चित्तौड़गढ़, राजस्थान की राजधानी जयपुर से तकरीबन 310 किलोमीटर की दूरी पर स्थित चित्तौड़गढ़ राजस्थान का एक ऐतिहासिक शहर माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि चित्तौड़गढ़ की नींव 7वीं शताब्दी में राजा चित्रगढ़ मौर्य द्वारा रखी गई थी। महाराणा प्रताप की भूमि कहे जाने वाले चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर पर्यटकों को मंत्रमुग्ध करने वाले कई स्मारक बने हुए मिलेंगे। आपने रानी पद्मावती के बारे में तो सुना ही होगा, वो इसी चित्तौड़गढ़ की महारानी थी। जब सन 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था, तब महारानी पद्मावती ने यहीं पर 1600 महिलाओं के साथ जौहर किया। वर्तमान में इस स्थान पर हर साल मार्च महीने में जौहर मेले का आयोजन भी किया जाता है।